दुनिया वालों को प्रभावित करने के लिए, इंप्रेस करने के लिए, दुनिया में बहुत सारी चीज़े हैं, ऐसा पहलो तो दुनिया प्रभावित हो जाएगी, ऐसी गाड़ी में जाओ तो दुनिया प्रभावित हो जाएगी, ऐसे घर में रहो तो दुनिया प्रभावि करने का अगर कोई रास्ता कोई मारग महापुर्शों ने बताया है तो वो एक मात्र और एक मात्र भगवान का सत्संग है माने जब आप सत्संग में जाकर की बैठते हैं भगवान की कथा में बैठते हैं तो दुनिया प्रभावित नहीं होती आपको देखकर के शी ठाकुर जी प्रभावित होते हैं कि आप उनकी कथा में बैठ करके उनकी लीलाओं को सुनने आये हैं तो ये जो भगवान का सत्संग है ये दुनिया को प्रभावित करने के लिए नहीं है अपितु ये भगवान को प्रभावित करने के लिए हम सुनते हैं दुनिया प्रभावित होती है आपकी प्रेजेंटेशन देख करके दुनिया को आपकी इंटेंशन से कोई मतलब नहीं आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी होने चाहिए अगर आपकी presentation अच्छी है तो दुनिया प्रभावित हो जाएगी आपके मन के भाव आपकी intentions क्या है उससे दुनिया को कोई लेना देना नहीं पर ठाकुर जी एक मातर ऐसे हैं जो केवल और केवल हमारी intentions देखते हैं हमारे मन का भाव देखते हैं कि मन से कितना सुन्दर हैं मन से इसके जीवन में क्या-क्या अच्छे अच्छे विचार हैं क्या-क्या भक्ती के विचार हैं तो भगवान की जो प्रसन्यता है वो भागवत में चुपी हुई है भागवत के श्लोकों में चुपी हुई है भागवत के सार में चुपी हुई है भागवत के श्लोक फिर भी आज कल के लोग संस्कृत ना बोल पाते ना पढ़ पाते ना सुन पाते एक ब्रज के महारत जी थे वो बिचारे अंगुठा चाप थे कभी कुछ पढ़े लिके नहीं थे पर वो रोज भागवत जी ले करके सुबह एक घंटा बैठे रहते अपने से सामने रखके भागवत जी का पना खोल करके तो उसको ऐसे बैढ जाते अब जिस आदमी ने कुछ नहीं पढ़ा उसके लिए तो कहावत है ना कालाकशर भैस बरावर उसको क्या समझ में आ सकता है तो गाउं के लोगों ने का रहे बाबाजी तोकू तो कचू पढ़वो ना ब्रजवासी थे तो ब्रजवासी तो ऐसी बोलते हैं तो तड़ाग बाबाद तो कचू पढ़ने ना पे तो यह भागवाजी थे खोल के बैठ जाए तो बाबा ने मुस्कुराते हुए कहा कि हाँ हमको इस लोग तो नहीं आते पर इस लोग की चिंता तुम करो मैं भागवत जी इस लोग के लिए नहीं पढ़ता हूँ माने इसमें लिखा क्या मुझे उससे फरक नहीं पढ़ता पर मुझे हर एक इसके उस काले अक्षर में मुझे अपना शाम वर्न कनिया नजर आता बंसी बजाता कभी नाचता कभी गाता तो ये बहाने जो हम बनाते हुए कि हमें ये भाशा नहीं आती कि हमको ये ज्ञान ये कठिन शक्त अरे आप भागवत लेकर के बैठो तो सही भागवत के पन्ने कभी खोलो तो सही भागवत घर में पड़ी पड़ी विचारी उस पर एक एक मीटर की धूल जमा हो गई कभी उनको खोल के देखो कभी उनका एकाद अक्षर पढ़के देख हो अलमारी में घर में द्रंत रखने से बुद्धी नहीं बदलेगी कई लोग कहते हैं घर में मावरत रखने से जगड़ा हो जाता है सचमुच हो जाता है मावरत रखने से जगड़ा कब नहीं होगा जब मावरत खोल के देखोगे तब जगड़ा नहीं होगा उसको पढ़ोगे उसकी सिक्षाओं को पढ़ोगे तब जगड़ा नहीं होगा ऐसी रखे रखोगे अलमारी में जगड़ा तो नहीं होना है शास्त्रों को पढ़ना चीए शास्त्र केवल देखने के लिए घर की डेकोरेशन के लिए नहीं बने पढ़ने के लिए उनका अध्यन करने के लिए बने और अगर किसी कारण हम पढ़ भी नहीं पा रहे हैं तो जहां कोई सच्चा महापुरुष इन शास्त्रों की वाणियों को बता रहा हो उनसे सुनिए क्योंकि ये शास्त्र ये पुरान कोई युग के लिए नहीं है कई लोग कहते हैं आरे ये तो त्रेता द्वापर में ही लोगों के लिए ठीक थे कल्यूग के लोग कहां पुरान हर युगों के लिए उतने ही कल्यूग के लिए पुरान उतने ही सार्थक हैं जितने सत्यूग के लिए और अगर टाइमिंग के साब से देखा जाए तो व्याज जी हुए द्वापर युग में व्याज जी ने आके पुरानों की रचना की यान पुरानों का वर्नन द्वापर युग से शुरू होना चाहिए था लेकिन जब राम जी त्रेता युग में अपने गुरुजी के गुरुकुल में पढ़ने गए तो वहाँ पर गुस्वामी जी वर्नन करते हैं वेद पुरान वशिष्ट बखान ही सुन ही राम जद्यपी सब जाने राम जी सब जानते हैं फिर भी बैटके सुन रहे हैं वशिष्ट जी क्या सुना रहे हैं वेद पुरान वशिष्ट बखान ही अत्रेता में पुरान कहा से आगए व्याज जी तो द्वापर में आय थे तो द्वापर में पुरान होने चाहिए, बोले नहीं, ये पुरान कभी भी पुराने नहीं होते हैं, ये हर युग में साथ साथ चलते हैं, हर युग में पुरान थे, हर युग में उपनिशद हैं, वेद हैं, शास्त्र हैं, और हर युग के लिए ये उतने ही सार्तक हैं, जितने सत्यूप के लिए थी